नमस्कार, आपका हमारे चैनल पे स्वागत है। आज हम बनाएँगे आलू और सूजी से बहुत ही टेस्टी नाश्ता। ये नाश्ता हम बच्चों के टिफ़िन में भी डाल सकते हैं और सुबह के नाश्ते में भी हम इसे खा सकते हैं। ये नाश्ता बनाना बहुत ही आसान है और घर में उपलब्ध थोड़ी सी सामग्री से ये बन जाता है। आज हम सिर्फ दो चीज़ों से ये नाश्ता बनाकर तैयार करेंगे। आलू सूजी का नाश्ता बनाने के लिए हम सबसे पहले गैस पे कढ़ाई रखेंगे और कढ़ाई के अंदर थोड़ा सा तेल डालेंगे, क्योंकि हमें सूजी को थोड़ा ही भूनना है, इसलिए हम तेल को थोड़ा सा ही डालेंगे। तेल हमने डाल लिया है। एक कटोरी में इसमें सूजी डाल लेंगे। गैस को रखेंगे कम और सूजी को हल्का भूरा कलर होने तक हम इसे भूनेंगे। सूजी हमारी भूनकर बिल्कुल तैयार है। एक बर्तन के अंदर निकाल लेंगे। सूजी को भूनने से इसका कच्चापन है वो निकल जाता है। गैस पे कढ़ाई रखेंगे, कढ़ाई के अंदर तेल डालेंगे। तेल के अंदर हमें थोड़े सब्जियों को फ्राई करना है। तेल गर्म हो गया, तेल के अंदर डाल देंगे थोड़ा सा जीरा, थोड़ी राई, तेज़पत्ता और लौंग। इनको अच्छा भूरा कलर होने तक हमें पकाना है। डाल देंगे पिसा हुआ लहसुन, डाल देंगे प्याज, टमाटर और हरी मिर्च बारीक कटी हुई। गैस को कम ही रखना है, कम आंच पे इन सबको पकाना है। सारी सब्जियों को अच्छे से पकाना है। थोड़ा सा नमक डाल देंगे, जिससे जो हमारी वो ये टमाटर है वो आसानी से गल जाएँगे। नमक डालने से जो टमाटर होते हैं वो जल्दी से पककर तैयार हो जाते हैं। एक बार में थोड़ा ही नमक डालना है। अब इसमें डालेंगे हम हमारी जो भुनी हुई सूजी है वो हम इसमें डाल देंगे और सूजी के अंदर डालेंगे पानी और अच्छे से कर देंगे मिक्स। आप देख सकते हैं कि सूजी जो हमारी है थोड़ी गाढ़ी हो गई है। तेज़ पत्ते को हम बाहर निकाल देंगे। सूजी को सब्जियों के अंदर अच्छे से मिक्स कर देंगे। ज़्यादा देर पकाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सूजी को हमने पहले ही भून लिया था। दो से तीन मिनट तक इसे पकाएँगे। अब इसमें डाल देंगे उबले हुए आलू जो मैंने कद्दूकस करके यहाँ पे रखे हैं। आलू और सूजी का ये जो नाश्ता है वो बहुत ही अच्छा बनकर तैयार होगा। आलू को सूजी के अंदर अच्छे से मिक्स कर देंगे। आधा चम्मच नमक डाल देंगे। नमक हमने पहले भी थोड़ा डाला है। आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच धनिया और आधा चौथा चम्मच हल्दी पाउडर और थोड़े चिली फ्लेक्स और दो चम्मच मैदा। मैदे से जो ये हमारा नाश्ता है वो बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार होगा। अच्छे से मिक्स कर देंगे सारे मसालों को।
सूजी के नाश्ते का डो हमारा बिल्कुल तैयार है। आप देख सकते हैं, गैस को बंद कर देंगे और 10 मिनट के लिए इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब तक हमारा मिश्रण ठंडा होता है, हम तेल को गर्म कर लेंगे। गैस को ऑन करेंगे और कढ़ाई के अंदर तेल डाल देंगे। तेल तब तक गर्म होता है तब तक हमारे जो बोल है नाश्ते के वो हम तैयार कर लेंगे। बैटर अच्छा ठंडा हो गया है, थोड़ा सा गूंथ लेंगे। हाथों को थोड़ा चिकना कर लेंगे। घी या तेल कुछ भी लगा सकते हैं। हाथों को हमने कर लिया चिकना, जिससे आसानी से जो हमारे बॉल है वो बनकर तैयार हो जाएंगे। थोड़ा सा मिश्रण हाथ में लेंगे और नींबू के आकार के बॉल हम बनाकर तैयार कर लेंगे। तेल लगाने से बॉल है जो आसानी से बन जाएंगे। हम दो तरह के जो बॉल है वो बनाकर तैयार तैयार करेंगे, तो गोल बनाएंगे और टिक्की के आकार के बनाएंगे। आपकी जैसी इच्छा हो आप वैसे बना सकते हैं। सारे बॉल हमारे बनकर बिल्कुल तैयार है। तेल भी हमारा गर्म हो गया है। तेल को ज़्यादा गर्म नहीं करना है, मीडियम आंच पे रखना है। तेल को चेक कर लेंगे। तेल अच्छा गर्म हो गया है। सावधानी से धीरे धीरे जो हमारे बॉल है सूजी के नाश्ते के वो हम इसमें डाल देंगे। तेल अगर ज़्यादा गर्म होगा तो जो हमारी ये बॉल है वो बाहर से तो पक जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। इसलिए गैस को कम रखना है, तेल को मीडियम आंच पे पकाना है और गोल्डन ब्राउन कलर होने तक इसे पकाना है। धीरे धीरे पलटना है ताकि जो हमारे बॉल है वो फट ना जाए। आप देख सकते हैं बॉल हमारे कितने अच्छे बनकर तैयार हुए हैं। अब इन स्नैक को हम बाहर निकाल लेंगे कढ़ाई से, प्लेट के अंदर डाल लेंगे। दोनों तरह के स्नैक हमने निकाल लिए हैं, दोनों डिज़ाइन के जो स्नैक हमने बनाए थे। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और रेसिपी को आगे शेयर करना ना भूलें। बड़ी आसानी से ये नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है। धन्यवाद।